बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज हम बना रहे हैं बहुत ही आसानी से बनने वाली मिठाई। तो इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए? हमें चाहिए बेसन करीब दो बड़े चम्मच, काजू पाउडर दो बड़े चम्मच, चीनी करीब सौ ग्राम, गाढ़ा दूध करीब एक कटोरी, नारियल बुरादा करीब एक चम्मच और घी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस को ऑन करेंगे और उस पर कढ़ाई रखेंगे। कढ़ाई में हम घी डालेंगे और उसमें बेसन डाल के करीब दो मिनट हल्की गैस पे गुलाबी होने तक भूनेंगे। गैस को हम धीमा ही रखेंगे क्योंकि बेसन हमारा हल्का होता है। अगर हम गैस तेज़ कर देंगे तो उससे बेसन हमारा जल जाएगा और हमारी बर्फ़ी ख़राब हो जाएगी। बेसन के भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे काजू पाउडर और इसे अच्छे से मिलाएंगे और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध डालते जाएंगे और इसे अच्छे से और मिलाते हुए लगातार चलाते हुए इसे गाढ़ा कर लेंगे। जब ये अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा और अब हम इसमें डाल देंगे नारियल का बुरादा और अच्छे से मिलाएंगे। अच्छे से मिलाएंगे। नारियल के बुरादे को डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी को डालने के बाद इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इसे पकाने में करीब चार से पाँच मिनट लगेंगे। तो देखिए चार पाँच मिनट बाद हमारी बर्फ़ी बनके तैयार है। अब हम एक प्लेट लेंगे, उसमें घी लगाएंगे और अपनी बर्फ़ी को उसमें अच्छे से फैला के सेट होने के लिए रख देंगे। बर्फ़ी को सेट होने में करीब दो घंटे लगेंगे। दो घंटे बाद हमारी बर्फ़ी सेट होके तैयार है। अब हम इसकी कतली काट लेंगे। अगर ये मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you.